हेलो फ्रेंड गुड मॉर्निंग नमस्ते आप देख रहे हैं अपना यूटूब चैनल यश्की बगिया और इसमें आपका बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड आपका सपोर्ट बहुत मिल रहा है सने बहुत मिल रहा है और आपके शांदार कॉमेंट से हमारा मनोबल बहुत बढ़ता है उसके लिए दिल से बहुत बहुत दर्नेवाद फ्रेंड आज मैं कुछ ऐसे प्लांट आपसे शेयर कर रही हूँ जो बहुत ही कम देखवाल में हम उनको अपने पास रख सकते हैं और कटिंग से भी हम उनको छोटी सी कटिंग से भी हम उनको लगा सकते हैं और हमें बिल्कुल इस समय नरसरी से हमें बहुत ही असानी से बहुत इजीली एवेलेबल हो जाएंगे तो कुछ ऐसे ही एर पुरिफार प्लांट मैं आज आप से शेयर कर रही हूँ सबसे पहले आता है यह एलोवेर का प्लांट बहुत ही लो मेंटिनेंस वाला प्लांट है यह और एक मेडिसन वैल्यू तो आप इसकी जानते ही होंगे इसकी बहुत ही अच्छा एर पुरिफार प्लांट भी है यह यह एक छोटे से बेबी क्रिंट सरोन विभी हमिसका प्लांटप और फ्रेंट्स अगला प्लांट आता है ये स्नेक प्लांट का इसमें दोनों वराइटी है मेरे पास ये लॉंग वराइटी भी है मदरिल्ला टंग के नाम से भी जाना जाता है ये डौर्फ वराइटी भी है अब कोई सी भी वराइटी आपको इजीली एवेलेबल हो जाएगी ये एक plant से हम इसके कई सारे plants बना सकते हैं ये भी एक बहुती अच्छा best air purifier plant है और friends अगला plant आता है ये तुलसी जी का तुलसी जी एक बहुती अच्छा medicine plant तो है ये आपने जानते ही होंगे इसके बारे में एक बहुती अच्छा air purifier plant हुई है इसको घर में लगाना बेहदी शुब माना जाता है और friends अगला plant आता है ये एकलो निमा का बहुती अच्छा air purifier plant है इंडोर प्लांट में ये बहुती अच्छा लगता है इंडोर में ये बहुती अच्छा लगता है और इसकी कई variety आती है low maintenance वाला plant है इसके baby plants से आप कई सारे plants बना सकते हैं कई variety आती है इस समय ये बहुती असानी से available हो जाएगा तो इसे भी हम अपने plant collection में शामिल कर सकते हैं और friends अगला plant आता है ये umbrella palms का बहुती best air purifier plant है बहुत असानी से easily grow हो जाता है ये इसके इसमें seeds भी बनते हैं इसके seeds से भी आप इसके नई plants बना सकते हैं और ये multiply होता रहता है और आ बहुत अच्छी देखने लायक होती है एक ये बहुत अच्छा option है और friends अगला plant आता है ये song of India का बहुती अच्छा low maintenance वाला plant है ये बहुती अच्छा air purifier plant है cutting से ये बिल्कुल आसानी से लग जाता है और नरसरी से इस समय ये बहुती अच्छे से available हो जाएगा इसकी leaves की आ हम अपने plant collection में शामिल कर सकते हैं और friends अगला plant आता है ये booston farm का बहुती अच्छा best air purifier plant है और ये बिल्कुल low maintenance वाला plant है multiply होता रहता है आप इसको divide करके कई सारे plants इसके तयार कर सकते हैं और friends अगला plant आता है ये arica palms का बहुती बेहतर air purifier plant है greenery देखने लायक होती है इसक बिल्कुल low maintenance वाला plant है balcony area में या आप इसे indoor में रखेंगे तो बहुती खुबसूरत लगता है देखने में बहुती best air purifier plant है ये भी multiply होता रहता है आप इसके कई सारे plants बना सकते हैं और friends अगला plant आता है ये खुबसूरत leaves वाला singonium के नाम से जाना जाता है बहुती low maintenance वाला plant है इसके cutting करके आप कहीं पर भी किसी भी मिटी में डाल देंगे तो उसका plants जल्दी तयार हो जाता है बहुती अच्छा बहतर एक option है हमारे पास air purifier plant के लिए और friends अगला plant आता है ये croton का बहुती बहतर एक अच्छा air purifier plant है ये इसके कई सारी variety आती है आप कोई भी variety इसकी लगा सकते हो इसके leaves की बनावट और color आप देख रहे होंगे बहुत ही खुबसूरत होता है और ये सबसे बढ़िया बात है इसकी कि ये बहुत ही अच्छा air purifier plant भी है और friends अगला plant आता है money plant ये तो देखने में बहुत ही खुबसूरत होता है और इसको cutting से आप जानते ही है बहुत ही असानी से ये लग जाता है और ये indoor में और air purifier plant है ये तो इसे हमें अपने plant collection में जरूर शामिल करना चाहिए और friends अगला plant आता है ये spider plant का ये देखने में बहुत ही खुबसूरत होता है इसके runner से हम कई सारे plants बना सकते हैं जो देखने में बहुत ही खुबसूरत बहुत ही best best air purifier plant है ये ये hanging basket के लिए आप इसे बड़े pot में भी लगा सकते हैं और इसके runner से इसकी beauty बनती है तो इसे अपने plant collection में जरूर शामिल करें तो friends उमीद करती हूं मेरा आज के वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा पसंद आये तो इसे like करें शेयर करें जो म को मेरे अगले वीडियो का notification मिल सकें तो friends तब तक के लिए अपना और अपनी family का खयाल रखें ओके friends बवाए